नमस्कार साथियों, Competition Community के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो इसके पहले हम लोगों ने जो पढ़ा था उनके आगे आज के क्लास को हम लोग कंटिन्यू करना शुरू करते हैं। और लास्ट क्लास में जैसा कि हमने आपको बताया था, हम लोग अपने अगले क्लास में सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट को पढ़ना शुरू करेंगे। तो सबसे पहले आइए हम यहाँ पे आपको सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के बारे में कुछ चीजों को बताना शुरू करते हैं। सबसे पहले ये जो हमारा टॉपिक होता है, ये जो हमारा चैप्टर होता है सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, इसमें सबसे पहले हम लोगों को बचपन से जो चीजें सिखाई गई, सबसे पहले हम इसकी चर्चा कर ले। देखिए, हम लोगों को बचपन से ये सिखाया गया कि सेंटेंस का स्ट्रक्चर कैसा होता है। तो ऐसा होता है जिसमें एक सब्जेक्ट होगा, एक वर्ब होगा और एक ऑब्जेक्ट होगा। अब जैसा कि आपको चैप्टर के नाम से ज्ञात है या पता लग रहा है, इसमें क्या होता है, इस सब्जेक्ट का इस वर्ब के साथ एग्रीमेंट होता है और इस एग्रीमेंट के अकॉर्डिंग हम लोग ये कहते हैं कि सब्जेक्ट यदि प्लूरल होगा तो वर्ब हमें प्लूरल रखना होगा, सब्जेक्ट यदि सिंगुलर होगा तो वर्ब हमें सिंगुलर रखना होगा। ये पढ़ते हैं हम लोग। अब सबसे बड़ी समस्या हम सबों के सामने ये आती है कि हम लोगों को ये पता ही नहीं होता कि वर्ब कब सिंगुलर होता है कब प्लूरल होता है। भाई हम लोगों ने ये तो सुना था कि नाउन सामान्य तौर पे सिंगुलर होता है और नाउन का सिंगुलर से प्लूरल बनाने का जो रूल्स हम लोगों ने पढ़ा था नंबर चैप्टर में, वचन में आपने जो पढ़ा था हिंदी में भी, उनके अकॉर्डिंग सिंगुलर नाउन को प्लूरल बनाया जाता है। अब english ग्रामर में जब आप आते हैं तो हम लोगों को ये सिखाया गया कि किसी भी सिंगुलर नाउन के लास्ट में एस या ई एस जोड़कर सामान्य तौर पे सिंगुलर नाउन का हम लोग प्लूरल बनाते हैं। तो ये था कैसा, ये जो पहला नाउन था ये कैसा था, ये था सिंगुलर, और इसके लास्ट में एस ये जोड़ के हम लोगों ने इसको क्या बना लिया, तो हम लोगों ने इसी को बना लिया था प्लूरल, राइट। यही हम लोग पढ़े थे, ठीक है। लेकिन वर्ब में ऐसा नहीं होता। वर्ब में क्या होता है भाई, वर्ब का जो फर्स्ट फॉर्म होता है ये हमेशा और हमेशा होता है प्लूरल। कैसा होता है दोस्तों, प्लूरल होता है। और वर्ब के लास्ट में एस या ई एस जोड़ दिया जाए तो यही बन जाता है वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, जो हमेशा होता है सिंगुलर। मतलब ये जो नाउन है और वर्ब है ये दोनों अलग अलग हैं, दोनों जस्ट रिवर्स हैं, जस्ट अपोजिट हैं कह सकते हैं हम लोग। कैसे अपोजिट है भाई, यहाँ देखिए नाउन के लास्ट में एस ये जोड़ के हम लोग इसको सिंगुलर से बनाते हैं प्लूरल, लेकिन वर्ब के लास्ट में एस ये जोड़ के हम लोग उसको बनाते हैं प्लूरल से सिंगुलर, ठीक है। यहाँ तक सारे डाउट क्लियर है। अब हम लोगों में से कई बच्चों को ये भी पता नहीं होता कि वर्ब के जो फॉर्म है ये कितने फॉर्म्स होते हैं। तो आइए इनको भी हम लोग सीखना शुरू करें। देखिए ये जो वर्ब के फर्स्ट फॉर्म होते हैं, ये वर्ब के सेकंड फॉर्म होते हैं, ये वर्ब के थर्ड फॉर्म होते हैं, ये वर्ब के फोर्थ फॉर्म होते हैं और ये वर्ब का फिफ्थ फॉर्म होता है। ये जो वर्ब का फिफ्थ फॉर्म होता है ये हमेशा फिक्स होता है। इसमें क्या होता है, वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में हम लोग एस या ई एस जोड़कर इसी को बनाते हैं वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, ठीक है। यानी कोई भी वर्ब का फिफ्थ फॉर्म होगा या दूसरे शब्दों में कहें किसी भी वर्ब का जो फिफ्थ फॉर्म होगा उसके लास्ट में आपको एस या ई एस लगा हुआ दिखाई पड़ेगा ही पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए ये जो वर्ब का फोर्थ फॉर्म होता है ये क्या होता है, वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में यदि हम लोग I N G add कर देते हैं तो यही बन जाता है हमारा वर्ब का फोर्थ फॉर्म, राइट। ये देखिए अब ये जो वर्ब का first form, second form, third form है, इसी को सबसे ज्यादा पढ़ा और पढ़ाया जाता है और बचपन से हम सबों को भी इन्हीं तीन फॉर्म्स के याद करने के बारे में स्कूल में भी बताया जाता था, राइट। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यही तीनों चेंजेबल होते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कि इनका जो नंबर होता है वो कैसा होता है। तो ये देखिए ये जो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होता है इसका नंबर होता है हमेशा प्लूरल, ये हमेशा प्लूरल होता है और इसका यूज भी करते हैं हम लोग प्लूरल सब्जेक्ट के साथ। किसके साथ इसका यूज करेंगे? तो इस <coughs> तो इसका यूज भी करते हैं हम लोग प्लूरल सब्जेक्ट के साथ, ठीक है। और ये जो वर्ब का फिफ्थ फॉर्म होता है, ये जो वर्ब का फिफ्थ फॉर्म होता है इसका नंबर होता है सिंगुलर। कैसा होता है? इसका नंबर होता है सिंगुलर और इसका यूज भी हम लोग करते हैं सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ। किसके साथ? सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ इसका यूज भी हम लोग करते हैं, ठीक है। किसके साथ करते हैं? सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ इसका यूज किया जाता है, राइट। बात समझ में आ गई। अब आपके मन में एक ख्याल आएगा, ठीक है सर आपने वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के बारे में तो हमें बता दिया, वर्ब के फिफ्थ फॉर्म के बारे में हमने आपने हमें बता दिया, लेकिन इन तीनों वर्ब्स का क्या होगा? ये देखिए ये जो वर्ब के सेकंड फॉर्म होते हैं, वर्ब के थर्ड फॉर्म होते हैं और वर्ब के फोर्थ फॉर्म होते हैं, ये सिंगुलर और प्लूरल दोनों ही सब्जेक्ट के साथ समान रूप से ट्रीट किए जाते हैं, यानी कि इनका प्रयोग सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ भी होता है, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ भी होता है, दोनों के साथ इनका प्रयोग समान रूप से किया जाता है। बात समझ में आ गई। तो इनको सिंगुलर और प्लूरल से कोई मतलब नहीं होता क्योंकि इनका प्रयोग दोनों के साथ समान रूप से किया जाता है। ये बात समझ में आ गई। चलिए अब यहां से आगे बढ़ते हैं हम लोग और अब हम लोग सब्जेक्ट के बारे में जानना शुरू करें, क्योंकि हम में से ज्यादातर लोगों को ये भी पता नहीं होता कि हमारा सब्जेक्ट क्या होता है। तो सबसे ज्यादा जो आपको सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में प्रॉब्लम झेलने को मिलता है या आपसे जो गलतियां होती हैं, उन सभी गलतियों के होने के पीछे का जो मेजर रीजन है, सबसे बड़ा जो कारण है, वो कारण यही है कि आप सब्जेक्ट को पहचानते ही नहीं हमें, या हम में से ज्यादातर बच्चों को ये पता नहीं होता कि सब्जेक्ट क्या होता है। तो सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट ये जो चैप्टर है हमारा, इसको पढ़ने के लिए सबसे पहले अब आपको ये जानना होगा कि सब्जेक्ट क्या होता है। तो दोस्तों सबसे पहले हम बचपन वाले कॉन्सेप्ट से शुरुआत करते हैं। बचपन में हम सबों को सबसे पहले ये पढ़ाया गया था डूअर is subject, अर्थात काम के करने वाले को कर्ता अर्थात सब्जेक्ट कहते हैं, ठीक है। फिर थोड़े से बड़े हुए तो हम लोगों को ये बताया गया कि अ पर्सन और थिंग, अ पर्सन और thing which is discussed in a sentence is known as subject.
कोई भी ऐसा व्यक्ति या वस्तु जिसके वाक्य में चर्चा की गई हो उसी को हम लोग कहते हैं सब्जेक्ट। क्या कहते हैं? सब्जेक्ट कहते हैं। तो पर्सन और thing which is discussed in a sentence is known as subject, ये पढ़े थे। अब इनके अलावा भी आपको और कई सारे कॉन्सेप्ट पढ़ने हैं, कैसे पढ़ने हैं, क्या पढ़ने हैं, इसको जरा ठीक से समझिए। आपको जिस किसी भी वर्ब के बारे में डाउट हो जाए कि ये वर्ब सिंगुलर होगा या प्लूरल होगा, ये वर्ब सिंगुलर होगा या प्लूरल होगा, तो आप कैसे इसको पहचानेंगे कि ये सिंगुलर होगा या प्लूरल होगा? तो इसके लिए आपको इसका सब्जेक्ट चूज करना होगा, किस वर्ब का यूज किस सब्जेक्ट के लिए किया गया है। पहले हमें सब्जेक्ट ढूंढना होगा, यदि सब्जेक्ट पता होगा तभी और केवल तभी हम उसके वर्ब को ढूंढ सकते हैं। सब्जेक्ट ही पता नहीं होगा तो वर्ब को क्या करेंगे हम, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले अब इसका सब्जेक्ट ढूंढना होता है। अब सब्जेक्ट ढूंढने के लिए आपको क्या करना होगा, जिस किसी भी वर्ब का आपको सब्जेक्ट पता करना हो, जिस किसी भी वर्ब का आपको सब्जेक्ट पता करना हो, आपको क्या करना होता है कि इसके पहले व्हाट या हु लगाना होता है। क्या लगाना होता है? व्हाट या हु लगाना होता है, ठीक है। अब इसके पहले आप व्हाट या हु लगाइए, इस वर्ब के साथ अटैच करके ऐसे क्वेश्चन पूछिए और इस क्वेश्चन का जो आंसर आएगा वही आंसर होता है आपका सब्जेक्ट, ठीक है। और भी कई कॉन्सेप्ट है, जैसे एक और कॉन्सेप्ट है, कहीं भी कोई भी प्रीपोजिशन लिखा हुआ हो, क्या लिखा हो, कोई भी प्रीपोजिशन लिखा हुआ हो, प्रीपोजिशन के बाद यहाँ पे कोई भी नाउन आए या प्रोनाउन आए या यहाँ पे कोई भी ग्रुप ऑफ वर्ड्स आए, तो ये सारे के सारे इस प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट होते हैं। क्या होते हैं? ये सारे के सारे इस प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट होते हैं और आप ऑब्जेक्ट को देखते के साथ काट दो, ठीक है। अब इसके पहले इधर जो बचेगा वही होगा आपका सब्जेक्ट, और यही काम करते हैं हम लोग वर्ब के साथ। तो यदि कहीं भी कोई भी वर्ब दिखाई पड़े, वर्ब के बाद यहाँ पे आपको कोई भी नाउन या प्रोनाउन दिखाई पड़े या यहाँ पे कोई भी ग्रुप ऑफ वर्ड्स आए, तो ये सारे के सारे, ये सारे के सारे इस वर्ब के ऑब्जेक्ट का काम करते हैं और ये सारे के सारे वर्ब के ऑब्जेक्ट होते हैं, और जो ऑब्जेक्ट होता है वो कभी सब्जेक्ट नहीं होता, इसलिए इसको देखते के साथ काट देना होता है। बात समझ में आया? उनको देखते के साथ काट देंगे। अब इधर जो बचेगा वो सब्जेक्ट होगा। हाँ, अब आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम जा सकती है, सर आपने ये बता तो दिया, हम इसका यूज कैसे करेंगे? तो ये सारी बातें आपको अक्सर हम क्लास में बताया करते हैं, अक्सर बार-बार हम आपको रिपीट करके बताते ही रहते हैं। फिर भी आइए थोड़ा सा आपको समझाने का हम प्रयास करें कैसे आप काटेंगे। देखिए, किसी भी दो वर्ब के बीच में जो भी लिखा होगा सब काट देना है, किसी भी दो प्रीपोजिशन के बीच में जो लिखा होगा सब काट देना है, किसी भी वर्ब और प्रीपोजिशन के बीच में जो लिखा होगा सब काट देना है, या किसी भी प्रीपोजिशन और वर्ब के बीच जो लिखा हो सब काट देना है, ठीक है। ऐसा आपको काम करना होता है। यानी कि मान लो कि ये कोई बड़ा सा सेंटेंस आपको गिवन है, तो आप किसको काटेंगे ये आप ठीक से समझिए। हालांकि इसके लिए आपको थोड़ा बहुत एडिटोरियल का प्रैक्टिस करना होगा, यानी कि इस कॉन्सेप्ट का यूज हम लोग कहाँ करते हैं, सीधा और सीधा एडिटोरियल पे जाके हम लोग इस कॉन्सेप्ट को अप्लाई करके चेक करते हैं और वहीं से अपना इंप्रूवमेंट करते हैं।
और इसको पढ़ने के, इस तरीके से पढ़ने के इसके क्या फायदे हैं? इसका फायदा ये होता है कि सब्जेक्ट और एग्रीमेंट जो चैप्टर है, इस चैप्टर में आपको जो ढेर सारे रूल पढ़ने को मिलते हैं, इनमें से किसी भी रूल को आपको रटने की जरूरत नहीं होती और सारे के सारे रूल बिना रट्टा मारे आप लॉजिकली सीख जाते हैं कि आप इसको कैसे पकड़ेंगे, कैसे इनके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो आपको रटने से यदि मुक्ति चाहिए तो ये कॉन्सेप्ट आपको सीखना होता है। ठीक है, क्लासरूम में हम लोग इसकी प्रैक्टिस खूब करते हैं। अब आइए यहाँ पे देखिए, तो हम आपको बता रहे थे कि किसी भी कोई भी सेंटेंस आपको गिवन हो, किसी भी सेंटेंस में जो भी पहला वर्ब या प्रीपोजिशन दिखाई पड़े, जो भी पहला वर्ब या प्रीपोजिशन दिखाई पड़े, इसके पहले इधर कुछ भी लिखा हो उसे हम नहीं काटते हैं। जो भी पहला वर्ब या प्रीपोजिशन हो इसके बाद ही हम ये काट पीट वाला काम शुरू करते हैं, ऐसे काटने पीटने का काम शुरू करते हैं। ठीक है, और अल्टीमेटली जो बचता है वो होता है आपका सब्जेक्ट। कई बार तो ऐसा होता है कि ये कोई सेंटेंस है, जैसे ये सब आपको एडिटोरियल में मिल जाएंगे देखने को, और यहाँ पे जो सेंटेंस है ये शुरू हो गया विथ से, यानी कि किसी प्रीपोजिशन से सेंटेंस शुरू हो गया। तो यहाँ पे ये जो दो चार शब्दों का ग्रुप होगा, इस ग्रुप में हम क्या करेंगे, सबको कैंसिल कर देंगे। क्यों? इसलिए क्योंकि यहाँ पे ये जो भी ग्रुप ऑफ वर्ड्स होगा ये प्रीपोजिशन के बाद आया, यानी कि ये प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट का काम कर दिया, इसलिए ये हमारा सब्जेक्ट नहीं होगा। अब या तो यहाँ पे कोई कॉमा होगा या तो कोई कंजक्शन होगा, उसके बाद इधर जो भी लिखा हुआ होगा हम उसमें फिर से ढूंढेंगे कि इस सेंटेंस में या इस पार्ट में हमारा पहला वर्ब या पहला प्रीपोजिशन कौन सा है, तो यहाँ पे जो होगा वो सब्जेक्ट होगा। बात समझ में आई? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आपको कुछ और चीजों को हम सिखाने का प्रयास करें। देखिए अगली बात हम लोग सीखते हैं, जैसे बचपन से आपने पढ़ा है यहाँ पे गुड बॉय बैड बॉय, इस तरीके से हम लोगों ने बचपन से पढ़ा हुआ है। अब ये बॉय क्या था आपका, जाना पहचाना नाउन है, और ये गुड क्या था, जाना पहचाना एडजेक्टिव। ठीक है, तो यहां से सीखने को ये मिलता है हम लोगों को कि एडजेक्टिव के पहले क्या आता है, सॉरी नाउन के पहले क्या आता है, एडजेक्टिव, या एडजेक्टिव के बाद क्या आता है, नाउन, राइट। इसी टेक्निक का यूज करके हम लोग ग्रामर के ढेर सारे कॉन्सेप्ट को, रूल्स को अभी के अभी यहाँ पे सीखने जा रहे हैं। तो अब आइए यहाँ से आगे बढ़ते हैं। कुछ चीजों को आपको याद रखना चाहिए। क्या याद रखना चाहिए? कोई भी मॉडल ऑक्सिलियरी वर्ब हो उसके साथ हम लोग हमेशा और हमेशा यूज करेंगे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, do does के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, did के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, टू के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। ठीक है, या कहीं भी आपको हैव फैमिली दिखाई पड़े, जिसकी चर्चा हमने आपके साथ टेंस और वॉइस में करी थी, हैव फैमिली के साथ कहीं भी आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दे तो टेंस हो गया परफेक्ट। या कहीं भी आपको बी फैमिली दिखाई दे, बी फैमिली के साथ कहीं भी वर्ब का थर्ड फॉर्म तो पैसिव। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, ये सब केवल समझने की बातें थी। अब इधर से हम लोग पढ़ना शुरू करेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये जो हमारा सब्जेक्ट हुआ ये हमारा वर्ब हो गया, वर्ब के बाद ये जो भी लिखा है कट गया। अब ये देखो ये कंजंक्शन का काम करता है, कंजंक्शन का काम क्यों करता है, क्योंकि इसके आगे वर्ब है, ठीक है। तो ये वर्ब मिल गया, अब कंजंक्शन हमारा सब्जेक्ट होता नहीं, किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट या तो नाउन होगा या तो प्रोनाउन होगा, ठीक है। चलिए अब ये कैन हो गया, ये भी वर्ब हो गया, ये वर्ब ये वर्ब, तो ये सब कटा। ये देखो प्रीपोजिशन है कट गया, ये भी कट गया। अब आपके पास बचा क्या, तो आपके पास बचा क्या, इट, तो इट क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया, इसलिए ये जो वर्ब आया है इसी के अकॉर्डिंग आया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे देखिए अ बुक सब्जेक्ट है इसलिए ये वर्ब सिंगुलर है। तो ये सारी बातें आप बचपन से जानते हैं। अब यहाँ से हम लोगों को समझना था, समझना ये है कि यहाँ पे देखिए कुछ रूल्स होते हैं, जैसे लॉट्स ऑफ की बात करें, अ लॉट ऑफ की बात करें, मोस्ट ऑफ की बात करें, मोस्ट ऑफ की बात करें, सम ऑफ की बात करें, सम ऑफ की बात करें, सेवरल ऑफ की बात करें, ठीक है, और ऐसे बहुत सारे कॉन्सेप्ट हैं। तो इनका जो रूल है, कॉन्सेप्ट है, इन सभी में देखिए ये सारे ऑफ वाले, ये सारे क्या आपको दिखाई दे रहे हैं, ये सारे के सारे वर्ड आपको प्रीपोजिशन दिखाई दे रहे हैं। बट ये यहाँ पे प्रीपोजिशन का काम नहीं करते, इनका यूज इस तरीके से होता है, इनके तुरंत बाद इधर यहाँ पे कोई नाउन या प्रोनाउन आता है। क्या आता है, इधर पे कोई नाउन या प्रोनाउन आता है। तो अब समझना इसमें ये था हम लोगों को कि ये सारे के सारे जो वर्ड्स हैं ये आखिर यदि प्रीपोजिशन का काम करते तो ये नाउन या प्रोनाउन हमारा सब्जेक्ट नहीं होगा। अब ये कभी ये जो प्रीपोजिशन है ये प्रीपोजिशन का काम करते नहीं। अब ये कंबाइंड रूप से जैसे ये लॉट्स ऑफ है, अ लॉट ऑफ है, मोस्ट ऑफ है, सम ऑफ है, सेवरल ऑफ है, ऑल ऑफ है, ठीक है, ये सारे के सारे वर्ड किसका काम करते हैं, ये सारे के सारे वर्ड काम करते हैं एडजेक्टिव का। किसका काम करते हैं दोस्तों, एडजेक्टिव का। अब आप याद कीजिए आपने जो बचपन से कॉन्सेप्ट पढ़ा था गुड बॉय, ठीक है, ऐसा पढ़े थे। अब ये बताओ यदि यहाँ पे कोई वर्ब लिखना हो तो ये वर्ब गुड के अकॉर्डिंग आएगा या बॉय के अकॉर्डिंग आएगा? तो आपका आंसर आएगा नहीं सर सही कह रहे हैं आप, ये तो बॉय के अकॉर्डिंग ही होता है। यदि ये बॉय रहेगा तो यहाँ पे सिंगुलर वर्ब लिखते हैं, यदि ये बॉयज रहता है तो यहाँ पे प्लूरल वर्ब लिखते हैं। बात समझ में आया? तो ये आपको केवल कंफ्यूज करने का काम करते हैं, ये कंबाइंड रूप से एक साथ यूज किए जाते हैं और ऑफ के साथ ही यूज किए जाते हैं, और ये काम करते हैं एडजेक्टिव का। इनका मीनिंग क्या होता है भाई, तो इनका मीनिंग होता है मोर देन वन, यानी एक से अधिक, एक से अधिक मतलब ये हो गए प्लूरल। बातें समझ में आ रही है? तो इस तरीके से इनका यूज किया जाता है। अब कॉन्सेप्ट है कि यहाँ जो वर्ब आता है ये वर्ब रहेगा किसके अकॉर्डिंग, तो ये वर्ब इसी नाउन या प्रोनाउन के अकॉर्डिंग रहेगा। ये वही बात हो गया, जैसे ये हो गया गुड, ये हो गया बॉय, तो यहाँ जो वर्ब आएगा वो इस बॉय के अकॉर्डिंग रहेगा या बॉयज के अकॉर्डिंग रहेगा, राइट।
यही समझना था हम लोगों को यहाँ पे। अब आ जाइए हम लोग इन पे कुछ एग्जाम्पल देख लें। यहाँ देखिए there were a lot of, तो इसको छोड़ दें, यहाँ पे there is lots of food in the, चलिए एक और एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग। ये देखो lots, lots of books are new, lots of books are new. तो यहाँ पे देखिए ये आपको क्या दिखाई दिया, लॉट्स ऑफ, ये पूरा एक साथ काउंट करते हैं और ये काम किसका करता है, एडजेक्टिव का। लॉट्स ऑफ का मतलब क्या होता है, मेनी, यानी एक से अधिक। अब जब ये एक से अधिक है तो ये कैसा रहेगा, ये नाउन रहेगा प्लूरल, इसलिए इसके साथ वर्ब कैसा रहेगा, ये रहेगा प्लूरल, तो ये भी करेक्ट और ये भी करेक्ट। बात समझ में आ गई। चलिए अब यहाँ से आगे चलते हैं हम लोग, अब अगले कॉन्सेप्ट की तरफ चले। अगला कॉन्सेप्ट देखिए मेनी। मेनी क्या होता है भाई, मेनी का मतलब होता है एक से अधिक। तो इनका कॉन्सेप्ट ऐसा होता है कि ये जो मेनी है, मेनी भी क्या है, ये एडजेक्टिव है। मेनी का मतलब क्या होता है, एक से अधिक। तो इसके बाद अब यहाँ पे जो भी नाउन या प्रोनाउन आएगा ये सब कैसा रहेगा, ये सब रहेगा प्लूरल। वर्ब कैसा लेगा, लेगा प्लूरल। इसमें कुछ भी रटने की जरूरत नहीं थी। लेकिन मेनी के तुरंत बाद, मेनी के तुरंत बाद यदि यहाँ पे ए या एन आए, आर्टिकल ए एन आए, तो अब यहाँ पे जो भी नाउन आएगा या प्रोनाउन आएगा या यहाँ पे वर्ब आएगा। तो सबसे पहले ये बताओ कि आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं देयर इज अ बॉय या अ बॉय इज प्लेइंग, तो अ आर्टिकल ए एन का जिसके साथ यूज करते थे वो नाउन कैसा होता था, सिंगुलर, और उसके बाद आने वाला वर्ब कैसा होता था, सिंगुलर। तो यहाँ पे मेनी लिखा हुआ जरूर है, लेकिन जैसे ही आपको यहाँ पे आर्टिकल ए एन दिखाई पड़े तो इसके बाद सभी को हम लोग कैसा रखेंगे, इन सभी को हम लोग यहाँ पे रखेंगे दोस्तों सिंगुलर। कैसा रखेंगे दोस्तों, इनको सभी को रखेंगे सिंगुलर, राइट। आप सामने एग्जांपल देख सकते हैं, बैंकिंग, पर्सोनल, पर्सोनल कैसा है, सिंगुलर है, हैज वर्ब कैसा है, सिंगुलर, तो सब कुछ सही है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे देखिए a number, the number. A number का मतलब ये होता है मेनी, अ नंबर ऑफ का मतलब क्या होता है, अ नंबर ऑफ का मतलब मेनी। तो इसके बाद आने वाला सब कुछ कैसा रहेगा, प्लूरल। द नंबर ऑफ के बाद आने वाला जो भी नाउन या प्रोनाउन होगा ये क्या होता है, तो द नंबर ऑफ संख्या को बताता है। किसको बताता है, संख्या को। अब संख्या का कॉन्सेप्ट समझ लीजिए, जैसे ये देखो 420 is a famous number, famous number 420 एक फेमस नंबर है भाई, ठीक है। अब ये जरा ध्यान से देखिए, ये 420 लिखा हुआ है यहाँ पे और ये 420 क्या है, एक नंबर या डिजिट है। तो यदि कोई भी नंबर या डिजिट किसी भी सेंटेंस में सब्जेक्ट का रोल प्ले करे तो मानते हैं सिंगुलर, वर्ब देते हैं सिंगुलर। अब यहाँ पे आइए इनको समझिए, द नंबर ऑफ क्या करते हैं, किसी चीज की संख्या को बताता है, ठीक है। इसलिए अब इसके बाद यहाँ पे जो भी नाउन या प्रोनाउन आएगा किस केस में? द नंबर वाले केस में हम बात कर रहे हैं यहाँ से, ठीक है। लेकिन यहाँ जो वर्ब आएगा ये वर्ब कैसा रहेगा? ये वर्ब लिखा जाएगा सिंगुलर। बात समझ में आया? ये नाउन या प्रोनाउन सिंगुलर हो या प्लूरल हो, लेकिन आपके एग्जाम में ये आपको दिखाई पड़ता प्लूरल है, काउंटेबल रहेगा तो ये प्लूरल रहेगा, ठीक है। तो ऐसा होता है, मतलब ये याद रखना है कि अ नंबर ऑफ के साथ सब कुछ मेनी वाला काम करना है, यानी सब कुछ प्लूरल, द नंबर के साथ वर्ब हमेशा सिंगुलर। क्यों? क्योंकि इसका यूज होगा सब्जेक्ट के रूप में, सब्जेक्ट के रूप में इसका यूज होगा तो फिर इसी को मानेंगे सिंगुलर, वर्ब देंगे सिंगुलर। जैसे एक एग्जांपल देखें हम लोग यहाँ पे, यहाँ पे देखें ये द नंबर ऑफ आपको दिखाई दे रहा है, इसमें ये ऑफ क्या है? प्रीपोजिशन, ठीक है। ये क्या है? प्रीपोजिशन। अब प्रीपोजिशन है और ये क्या है? वर्ब है, तो ये कैंसिल हो गया, ये भी कैंसिल हो गया। ठीक से समझना दोस्तों। अब यहाँ पे देखिए ये जो नीड है इस वर्ब का सब्जेक्ट कौन है ये हम लोगों को पता नहीं। देखिए इस क्वेश्चन में आपको अच्छे से कंफ्यूजन होगा, इसको आइए एक बार फिर समझते हैं। यहाँ देखिए सबसे पहले ये प्रीपोजिशन, ये वर्ब, ये प्रीपोजिशन, ये वर्ब, ठीक है। अब देखिए सेंटेंस में दो दो वर्ब है तो हम कैसे समझे किस सेंटेंस का कौन सा सब्जेक्ट है और कौन सा वर्ब है, कैसे समझेंगे? अब इसको समझने का तरीका समझिए। ये जो वर्ब है तो हमने आपको क्या बताया, किसी भी वर्ब का जो सब्जेक्ट आपको फाइंड करना हो तो क्या करेंगे, इसके पहले हम लोग लगाएंगे हु या व्हाट। क्या लगाएंगे? हु या व्हाट। तो हु नीड या व्हाट नीड, तो आंसर क्या मिला? वी नीड। तो इसका ये सब्जेक्ट हो गया, इनकी कहानी खत्म हो गई। अब यहाँ पे आइए, ये वर्ब है, व्हाट इज थर्टीन या हु इज थर्टीन, तो आंसर क्या मिलेगा? द नंबर, ठीक है। अब इसमें थोड़ा काटने पीटने का रूल हम लोग यूज करके देख लें, हम लोगों ने जो सीखा है वो कहां तक सही है कहां तक गलत है। अब देखिए <clears throat> ये प्रीपोजिशन, ये प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन के बाद जो आया कैंसिल हो गया। अब यहां से देखिए एक नया सेंटेंस शुरू हो रहा है। इस सेंटेंस में ये हमारा सब्जेक्ट है किस वर्ब का? नीड का, ठीक। और फिर ये टू क्या है? प्रीपोजिशन, ये क्या है? वर्ब है, तो बीच वाला जो भी शब्द होगा कट जाएगा, और ये थर्टीन क्या होगा? ये भी कट जाएगा। बात समझ में आया? तो सेकंड वाले सेंटेंस का सब्जेक्ट वी, ठीक। लेकिन इस वर्ब का सब्जेक्ट कौन है, इसके लिए फिर क्या करना होगा, इसके लिए फिर हमें इसी कॉन्सेप्ट का यूज करना होगा, और इस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग इस वर्ब का सब्जेक्ट क्या है? द नंबर। और द नंबर किसका काम करता है? नंबर या डिजिट का। तो नंबर या डिजिट को क्या मानते हैं? मानते हैं इसको सिंगुलर। इसलिए यहाँ ये जो वर्ब आता है इस वर्ब को भी हम लोग रखते हैं दोस्तों सिंगुलर। बात समझ में आया? तो इनसे आपके एग्जाम में ढेरों क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बार बार पूछे जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, ये देखिए द, ये देखिए द प्लस एडजेक्टिव। जैसे बचपन से आपने पढ़ा द पुअर, ऐसा करके आपने पढ़ा होगा, द पुअर, द रिच, ठीक है, अब जरा ध्यान से देखिए इसमें क्या होता है। तो ये जो द प्लस एडजेक्टिव है इसको माना जाता है प्लूरल कॉमन नाउन। क्या मानते हैं? प्लूरल कॉमन नाउन मानते हैं। अब चूंकि ये प्लूरल नाउन का काम करता है इसलिए इसके बाद यहाँ पे आने वाला जो वर्ब होता है ये प्लूरल रखा जाता है। अगली बात समझिए ठीक से, ये जो द प्लस एडजेक्टिव होता है, ये जो द प्लस एडजेक्टिव होता है साधारण तौर पे इसके बाद यहाँ पे कोई नाउन आपको दिखाई नहीं पड़ता है, किंतु यदि यहाँ पे कोई नाउन आ जाए तो यहाँ ये जो वर्ब आता है ये वर्ब इसी नाउन के अकॉर्डिंग रहता है। मतलब ये नाउन यदि सिंगुलर होगा, ये नाउन यदि सिंगुलर होगा तो ये वर्ब भी सिंगुलर रहेगा, और ये नाउन यदि प्लूरल होगा तो ये वर्ब भी प्लूरल रहेगा। बातें समझ में आई? चलिए इसी को यहाँ देखिए हम लोग द पुअर मैन, इसमें देखिए द प्लस एडजेक्टिव के बाद ये मैन लिखा, मैन कैसा सिंगुलर, इसलिए ये वर्ब कैसा सिंगुलर। यहाँ देखिए ये द प्लस एडजेक्टिव है, इस एडजेक्टिव के बाद यहाँ देखिए कोई नाउन लिखा है क्या? वीक के बाद कोई नाउन लिखा है? नहीं लिखा, नहीं लिखा, तो इसको क्या मानना है? प्लूरल नाउन मानना है। प्लूरल मानेंगे इसलिए इस वर्ब को कैसा रखेंगे? प्लूरल रखेंगे। Doubt clear? चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग कुछ और नए क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे देखिए इनका कॉन्सेप्ट क्या है। इनका कॉन्सेप्ट क्या था, यदि किसी भी प्रीपोजिशन के पहले और बाद में दोनों जगहों पे नाउन आए तो यहाँ ये जो वर्ब आता है ये हमेशा पहले वाले के अकॉर्डिंग होता है। यानी पहला नाउन प्लूरल होगा तो वर्ब हमारा प्लूरल होगा, पहला नाउन हमारा सिंगुलर होगा तो ये भी सिंगुलर होगा। जैसे हम लोग यूज करते हैं या एक सेंटेंस में एग्जांपल लेते हैं, students, students of, students of our country, country are hard working, hard working, ठीक है। अब यहां देखिए ये ऑफ क्या है? प्रीपोजिशन। ये कंट्री क्या है? नाउन। ये स्टूडेंट क्या है? नाउन। अब ये दोनों नाउन अलग अलग है, हमें कोई मतलब नहीं है। प्रीपोजिशन के पहले भी नाउन आता है, प्रीपोजिशन के बाद भी नाउन आता है। प्रीपोजिशन के पहले यहाँ जो ये नाउन आपको दिखाई दे रहा है ये नाउन कैसा है? प्लूरल, इसलिए वर्ब कैसा रहेगा? प्लूरल, राइट। यही समझना था हम लोगों को। अब इस रूल से भी हम सभी के एग्जाम में बड़े क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब इसको याद करने की कोई जरूरत नहीं है आपको, कैसे याद करने की जरूरत नहीं, सीखिए। देखिए ये एज वेल एज जो है ये कंपाउंड प्रीपोजिशन का काम करता है, तो सिर्फ एक वर्ड आपको याद करना पड़ सकता है, लेकिन यदि आप इसको भी समझने का प्रयास करेंगे तो आसान हो जाएगा। ये विद क्या है? प्रीपोजिशन। ये with preposition, all together preposition, ये प्रीपोजिशन, इन एडिशन टू, ये देखो ये सारे preposition, besides preposition, along with preposition, ये देखो एकम्पेनिड बाय प्रीपोजिशन। मतलब ये वही बात हो गई। इनका रूल ये था कि यदि कोई भी दो सब्जेक्ट ऐसे किसी भी वर्ड से जुड़ा हुआ हो, जैसे अलोंग विथ, हम एक वर्ड बीच में यहाँ पर लिख के आपको दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। कोई भी दो सब्जेक्ट ऐसे किसी भी शब्द से जुड़ा हुआ हो तो यहाँ आने वाला ये जो वर्ब होता है ये वर्ब रहता है पहले वाले के अकॉर्डिंग, यानी फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग रहता है। ऐसा क्यों होता है भाई? तो ध्यान से याद कीजिए, अभी ही थोड़ी देर पहले हमने आपको बताया ये क्या है दोस्तों, ये है प्रीपोजिशन। क्या है ये? प्रीपोजिशन। अब चूंकि ये है आपका प्रीपोजिशन और प्रीपोजिशन के पहले जो भी आता उसी के अकॉर्डिंग हमारा वर्ब होता है, ठीक है। इसलिए यहाँ जो वर्ब होगा ये इसी के अकॉर्डिंग होगा, तो ये प्लूरल होगा तो ये वर्ब भी हमारा प्लूरल, और ये यदि सिंगुलर होगा तो ये वर्ब भी हमारा सिंगुलर होगा, राइट। बातें समझ में आ गई। चलिए अब इन पर बेस्ड कुछ एग्जाम्पल हो जाना चाहिए। एग्जाम्पल ले ले हम लोग। The PM, the PM along with, the PM along with, along with his ministers, along with his ministers has, have, have attended, have attended the meeting, have attended the meeting. अब आ जाइए देखें इस क्वेश्चन में क्या एरर है, कैसे हम लोगों को इस क्वेश्चन को सॉल्व करना चाहिए। यहाँ पे देखिए फिर से आपको क्या दिखाई दिया, अलॉन्ग विथ, अलॉन्ग विथ में ये क्या था, विथ, विथ क्या है, प्रीपोजिशन, तो प्रीपोजिशन के पहले ये क्या है, नाउन, और प्रीपोजिशन के बाद ये मिनिस्टर भी क्या है, नाउन। तो यहाँ जो भी वर्ब आएगा वो वर्ब किसके अकॉर्डिंग रहेगा, पीएम के अकॉर्डिंग। पीएम कैसा, सिंगुलर, तो वर्ब कैसा लेगा, सिंगुलर। तो यहाँ हमें क्या करना होगा, हैव की जगह हैज का यूज करना होगा। यहाँ तक बातें आपको समझ में आ गई होगी, ऐसी हम आपसे आशा करते हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से हम लोग इन क्वेश्चंस को बनाते हैं और इसी तरीके से सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के क्वेश्चन को आपको भी बनाने का प्रयास करना चाहिए। और हमने इस क्लास में आपको जो भी टेक्निक्स शेयर किए हैं, जो भी टेक्निक हमने आपको समझाने का प्रयास किया है, उसको एज इट इज आप समझने का प्रयास करें और उसको वैसे ही सारे जगहों पर सारे क्वेश्चंस में अप्लाई करने का प्रयास करें। और जहां कहीं भी आपको दिक्कत आए आप हमारी मदद ले सकते हैं। कमेंट बॉक्स में आप हमें क्वेश्चन भेज सकते हैं या हमारे ऐप Competition Community का जो ऐप है उस पर कनेक्ट टू टीचर का एक ऑप्शन होता है, आप वहां पे भी जाके हमसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है। तो आज के क्लास को हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं। Thank you.